Hello students, good morning. Today we are going to learn question and answers for chapter number 10. Let us start with question number 1. Mention any two food items which can be cooked by steaming method. ऐसे कोई दो फूड आइटम्स के नाम लिखने हैं जो स्टीमिंग मेथड से बना सकते हैं। स्टीमिंग मेथड क्या होती है? नीचे पानी बॉईल हो रहा होता है और उसकी भाप में जो खाना पकाया जाता है उसे बोलते हैं स्टीमिंग मेथड। मतलब स्टीम से जो खाना पकाया जाता है उसे बोलते हैं स्टीमिंग मेथड। तो कौन सा है? Idli and dhokla. Idli and dhokla किससे बनता है? स्टीमिंग मेथड से। Question number two, mention any two fuels that can be used for cooking. ऐसे दो फ्यूल्स के नाम लिखने हैं जो आप खाना पकाने में यूज़ कर सकते हैं। Answer is gas, sunlight and electricity. You can mention any two. आप किसी भी दो फ्यूल्स के नाम लिख सकते हैं। और क्या-क्या है? कोल है, केरोसिन है, वुड है, काउडंग केक्स है, ये सब भी फ्यूल्स है। आप कोई भी दो याद करके लिख सकते हैं। Question number three, write any write names of any two utensils used in kitchen. आपके किचन में यूज़ होने वाले कोई भी दो यूटेंसिल्स के नाम लिखने हैं। जैसे कि answer is pressure cooker, steamer, frying pan. तो कौन से कौन से प्रेशर कुकर है, स्टीमर है, फ्राइंग पैन है, और भी है जैसे कि सॉस पैन है, तड़का पैन है, है ना। आप कोई भी दो यूटेंसिल्स के नाम लिखिए। Question number four, what are utensils made of. Utensils किससे बने होते हैं? तो हमने तो बहुत सारी चीज़ें पढ़ी थी। Answer is steel, glass, copper, earthen pot. तो क्या क्या है? स्टील है, कांच के बर्तन होते हैं, पीतल के बर्तन होते हैं, तांबे के बर्तन होते हैं, मिट्टी के बर्तन होते हैं, है ना। तो ये सब अलग-अलग मेटल्स है और अलग-अलग चीज़ें हैं जिससे बर्तन बने हुए होते हैं। तो आप कोई भी दो याद करके लिख सकते हैं। Then question number five, write name of any two things that are eaten both raw and cooked. कोई भी दो ऐसे फूड आइटम्स के नाम लिखने हैं जिनको आप कच्चा भी खा सकते हैं और पका के भी। तो कौन से कौन से फूड आइटम्स है? जैसे कि tomato, onion, carrot, radish, okay, cabbage, ये सब जो फूड आइटम्स है इसको हम लोग थिंग्स है, इसको हम लोग पका के भी खा सकते हैं या सलाद के तौर पे कच्चा भी खा सकते हैं, है ना। इनकी सब्जियां बन जाती है, टमाटो, कैरेट, अनियन की सब्जियां बन जाती है, कैबेज के पराठे भी बनते हैं, सब्जी भी बनती है और सलाद में भी खाते हैं।
Question number six, mention any three methods of cooking. तो हमने तो इसमें काफ़ी सारे मेथड्स पढ़ी है, तो आपको कोई भी तीन कुकिंग मेथड्स के नाम लिखने हैं। यहाँ पे मैंने boiling, steaming, frying, roasting and baking, तो यहाँ पे मैंने पांच स्टीमिंग मेथड के नाम लिखे हैं। आप कोई भी तीन याद करके उसके नाम लिख सकते हैं। Okay students, with this our chapter number ten what is cooking is complete. I hope you must have understood the chapter very well. Thank you and have a nice day.